नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Man ki Awaj News में। आज हम आपको बताएंगे मंडार में चल रही बालिका स्कूल के बारे में। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिनगरवास परमहंस बाबा कुटिया के पास में संचालित बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय, जिसमें कक्षा एक से बारहवीं तक छात्राएं पढ़ती हैं। स्कूल गांव के बीचों बीच होने से सुरक्षा व्यवस्था के भी बड़े अच्छे इंतजाम हैं और हर तरह की सुविधा, जहां पानी, शौचालय एवं साफ सफाई के पुख्ता इंतजाम हैं। और गांव में होने की वजह से यहाँ पर छात्रों की संख्या भी ज़्यादा है। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार जिला कलेक्टर ने आदेश किए हैं कि कक्षा नौ से बारहवीं तक एक नवीन भवन निर्माण किया हुआ पड़ा है, उसमें शिफ्ट किया जाए। आपको बता दें कि ये भवन गांव से बाहर की तरफ है और हाल ही में संचालित स्कूल से करीब एक किलोमीटर के आसपास है और वहाँ पर ना तो सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम हैं, वहाँ पर कई तरह की असुविधाएं एवं अभाव है। जैसे वहाँ पानी की बिल्कुल व्यवस्था नहीं है, पीने के पानी का कोई स्रोत वहाँ पर नहीं है, ना ही स्टोरेज हेतु पानी की टंकी है और अगर है भी तो वो इतनी गंदी और ख़राब पड़ी जिसमें मेंढक, चूहे आदि पड़े हुए हैं और एक हैंडपम्प है जो नकारा पड़ा हुआ है। दूसरी ओर लाइट के भी पूरे इंतजाम नहीं है। अभी हाल ही में आदेश के अनुसार प्रधानाध्यापिका ने उसमें विद्युत का फिटिंग का कार्य करवाया है, लेकिन विद्युत कनेक्शन नहीं है। इसी तरह से बाहर आम रास्ता जा रहा है। कई सालों से इस बिल्डिंग को बने हुए हो गए हैं, इस वजह से बाहर की तरफ जो रास्ता जा रहा था उस पर अतिक्रमण हो चुका है और अतिक्रमण पर पूरा पक्का निर्माण कार्य होने की वजह से लोगों ने स्कूल के बीचों बीच से रास्ता बना लिया है। स्कूल के दो गेट होने की वजह से इस गेट से होकर उस गेट की तरफ स्कूल परिसर के अंदर से लोग आवाजाही करते हैं, जिसमें एक गेट बिल्कुल क्षतिग्रस्त कर दिया गया है। पूरे स्कूल परिसर में इतनी गंदगी पड़ी है, कूड़ा कचरा लोग फेंकते हैं और वहाँ पर शौचालय भी जाते हैं।
स्कूल शिफ्टिंग करवाने से पहले ना किसी तरह की साफ़ सफाई की गई है, ना ही कमरों की सफाई की गई, ना बरामदों की सफाई की है और ना ही स्कूल परिसर की सफाई की गई है। तो हमने जब कलेक्टर महोदय से बात की तो उन्होंने भी इस मामले में कुछ कहने से इनकार कर दिया और जब संवाददाता ने पूछा कि वहाँ पर इस तरह की व्यवस्था है और वहाँ पर असुविधाएं हैं तो उन्होंने कहा नहीं, उससे यहाँ बेहतर सुविधाएं हैं। ऐसे करके उन्होंने फ़ोन काट दिया। अब आनन फानन में किसी भी हाल में कल यानी 19 तारीख को बच्चों को वहाँ जाने के लिए कहा गया है। इस सिर्फ एक दिन बचा है दिवालियों की छुट्टी में और कल उनके टेस्ट है, वो भी एक दिन के लिए। जब कलेक्टर महोदय से कहा तो उन्होंने बोला नहीं, कुछ नहीं हो सकता और ये आदेश निरस्त नहीं हो सकता। नमस्कार।